बी फार्मा के बाद एग्जिट एग्जाम, हाँ ये एक चर्चा का विषय जरूर बना हुआ है। जैसा कि आप सभी लोग जान रहे हैं, डी फार्मा के बाद अब फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया ने कंपलसरी कर दिया है कि अगर आपको रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट होना है तो आपको एग्जिट एग्जाम देना होगा। अब इनके कारणों पर बात करें और काफी मैसेजेस हमारे पास आ रहे हैं कि सर वाकई डी फार्मा के बाद तो एग्जिट एग्जाम होगा ही होगा, पर क्या बैचलर्स के बाद भी होगा? तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि डी फार्मा में एग्जिट एग्जाम लाने की जरूरत क्यों पड़ी। जैसा कि आप लोग सभी जान रहे हैं, आपने सुना भी होगा कि अगर कोई स्टूडेंट दूसरी कंट्री से एमबीबीएस कर रहा होता है और उसको इंडिया में आकर प्रैक्टिस करनी है तो उसको सबसे पहले एमसीआई के थ्रू दिया हुआ एग्जिट एग्जाम को क्लियर करना होता है, तब वो इंडिया में जाकर प्रैक्टिस कर सकता है। बट यहां पर कुछ अलग कारणों की वजह से डी फार्मा के बाद एग्जिट एग्जाम लाया गया, क्योंकि आप लोग नोटिस कर पा रहे होंगे बहुत सारे कॉलेजेस खुल गए, एक एक कॉलेज, दो दो कॉलेज में चार चार ना कॉलेजेस चल रहे हैं, ऐसा देखा गया है, ऐसा सुना भी गया है। तो बिना जाए आप डी फार्मा कर पा रहे हैं, मतलब बिना जाए वहां पर डी, डी फार्मा में एडमिशन चल रहा है, एग्जाम हो रहे हैं, कोई बच्चा कॉलेज नहीं जा रहा, नॉन अटेंडिंग हो रहा है। तो उसमें नुकसान किस चीज का है? नुकसान उस बच्चे का है जो दो साल मेहनत करता है, एग्जाम पास करता है, तब उस वो रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट कहलाता है। बट अब किसी को बिना जाए मिल रहा है तो दोनों में कोई फर्क ही नहीं है। तो इसी चीज को ध्यान में रखते हुए, मद्देनजर रखते हुए फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया के president doctor Montu Kumar Patel sir ने यह निर्णय लिया है और उनकी कमेटी ने यह निर्णय लिया है कि अब डी फार्मा के बाद एग्जिट एग्जाम देना होगा, जिससे यह धोखाधड़ी खत्म हो सके। बट अब कहीं ना कहीं एक ये पॉइंट जरूर आ रहा है कि सर क्या बैचलर्स के बाद भी दे, देना होगा एग्जिट एग्जाम? तो यहां पर हम कह सकते हैं कि अगर आगे चलकर ये डिसीजन लेना हुआ फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया को, तो वो जरूर इस चीज में पीछे नहीं हटेगी, क्योंकि जिस तरह से नंबर ऑफ रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट बढ़ रहे हैं और विदाउट गोइंग कॉलेज, तो उस तरीके से बी फार्मा में भी एग्जिट एग्जाम हो सकता है। मैं आपको क्लियर कर दूं, यहां पर कोई नोटिफिकेशन अभी नहीं आया है, मैं ये क्लियर कर दूं। और बाकी मैं आप लोगों के कमेंट्स जरूर चाहूंगा कि इस वीडियो के नीचे कमेंट जरूर डालें कि सर क्या वाकई होना चाहिए तो क्यों होना चाहिए, और नहीं होना चाहिए तो क्यों नहीं होना चाहिए। आपके कमेंट्स हम फीडबैक की तरह एक्सेप्ट करेंगे, क्योंकि बी फार्मा चार साल का डिग्री कोर्स है और डिप्लोमा हमारा दो साल का डी फार्मा हमारा डिप्लोमा दो साल का होता है तो कहीं ना कहीं वो डबल एफर्ट्स का होता है। एक तो इसलिए नहीं होना चाहिए, पर अगर आगे चल के यही चीजें ऑब्जर्व की गई जैसे डी फार्मा सेक्शन में हो रहा है, अगर यही बी फार्मा में हुआ तो कहीं ना कहीं फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया पीछे नहीं हटेगी एग्जिट एग्जाम को लाने के लिए। तो ये याद रखिए, अपनी तैयारी अच्छे से पढ़ते रहें, अपनी तैयारी करते रहें और जो यूनिवर्सिटी एग्जाम में आप पढ़ रहे हैं उसको अच्छे से पढ़ेंगे तो कोई एग्जिट एग्जाम, कोई भी दुनिया का हर एग्जिट एग्जाम आप क्लियर कर सकते हैं। और भी अपडेट्स के लिए आप Pharmacy India के साथ जुड़ सकते हैं। नीचे दिए गए टेलीग्राम WATSAPP Group के लिंक्स के साथ आप जुड़े। बी फार्मा और डी फार्मा अपडेट्स के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल then, जय हिंद।